दोस्तो आज इस वीडियो में मैं आपको ऐसी चार बातों के बारे में बताऊंगा जो कि एक चालाक अउरत कभी भी किसी को भी नहीं बताती यू तो औरत ये अपने मन में काफी बाते चुपा कर रखती है लेकिन समय आने पर इन बातों को बोल भी देती है लेकिन इन चार बातों के बारे में कभी भी औरत किसी को भी नहीं बताती और अगर किसी भी मजबूरी में बोलना भी पड़े तो वो पूरी तरह से सच नहीं होता तो चलिए जानते हैं कि कौन सी चार बाते हैं जिसे की एक चालाक औरत कभी भी किसी को भी नहीं बताती है तो चलिए शुरू करते हैं जो पहली बात है वो है पुराना या पहला प्यार हम सब को पता है कि आज के जमाने में हर किसी को प्यार होता ही है और और वरत भी प्यार से बश नहीं सकती वो भी शादी से पहले किसी ने किसी से प्यार कर चुकी होती है लेकिन एक चालाग औरत अपने प्यार को लोगों के सामने जाहिर नहीं होने लेती वो हमेशा से अपने शादी से पहले होने वारे प्यार को गुपत रखती है आप किसी भी तरीके से किसी चालाक औरत के मुह से उसके पहले प्यार के बारे में कुछ भी नहीं उगलवा सकते हाँ ये बात एक चालाक औरत हमेशा छुपा कर रखती है जो दूसरी बात है वो है पैसा हर चालाक औरत अपने पास कुछ न कुछ पैसा जमा करके रखती है औरत की ये अच्छी आदत होती है लेकिन इन पैसों के बारे में कोई चालाक औरत आपको कभी भी नहीं बताएगी चालाक औरते अपने जमा की पैसों के बारे में किसी को भी नहीं बताती जो तीसरी बात है वो है बीमारी चाला कवरत अपने बीमारी के बारे में किसी को कभी भी नहीं बताती यह चाला कवरतों को ऐसा लगता है कि किसी के सामने या किसी के व्यक्ति को वो अपने बीमारी के बारे में बताएगी तो उसके सामने कमजोर पड़ जाएगी इसलिए एक चालक औरत अपनी बिमारी या अपने कमजोरी के बारे में किसी को कभी भी नहीं बताती जो चौती बात है वो है मन की इच्छा आप सब को पता होगा कि चालक औरतों का दिमाग काफी शातिर होता है वो अपने मन की इच्छा को किसी के सामने जाहिर नहीं करती उसके दिमाग में क्या चल रहा है ये बात आप कभी भी नहीं जान सकते हो